सो बच्चों देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे क्या कहता है, कह रहे हैं कि the student of class eighth of a school donated two thousand rupees two thousand four hundred one in all for prime minister funds, prime minister national relief fund. Okay students, तो देखिए किसी स्कूल में एट्थ क्लास के बच्चे हैं, अब उन्होंने जितने भी बच्चे हैं, हमें नहीं पता कितने बच्चे हैं उस क्लास में, ठीक है ना, लेकिन जितने भी बच्चे हैं सबने टोटल मिलाकर कितना डोनेशन दिया, रुपीज two thousand four hundred one का डोनेशन दिया, करेक्ट। सभी बच्चों ने, किसी ने कुछ दिया, किसी ने कुछ दिया, किसी ने कुछ दिया, ठीक है ना। तो सबका जब कलेक्शन करोगे आप, ठीक है ना, तो जो टोटल डोनेशन हो गया वो रुपीज two thousand four hundred one. अब देखो ये खास बात है क्वेश्चन में कि किस बच्चे ने कितना दिया, ये आप आगे लिखा हुआ है आपको क्वेश्चन में। देखिए कह रहा है कि each student donated as many as rupees as the number of students. इसका क्या मतलब है, सुनो ध्यान से। Each student donated as many as the number of students in the class. Each student donated as many as rupees as the number of students in the class. मतलब समझो, देखो इसको एक एग्जांपल की हेल्प से मैं आपको समझाता हूं, जस्ट एग्जांपल ले रहा हूं, अभी हम इस क्वेश्चन पे भी आएँगे, ठीक है स्टूडेंट्स। देखिए बात समझिए, एग्जांपल आप समझिए सबसे पहले। देखिए स्टूडेंट्स, एग्जांपल के लिए मान लो, मान लो, मान लो कि क्लास एट में अगर, अ, कितने स्टूडेंट्स हैं, टेन, अरे भाई मान लो थोड़ी देर के लिए, ठीक है स्टूडेंट्स, कितने बच्चे हैं क्लास एट में, टेन स्टूडेंट्स हैं, करेक्ट। तो according to the question total दस बच्चे हैं, ठीक। ये फर्स्ट बच्चा है, ये सेकंड बच्चा, थर्ड बच्चा, फोर्थ बच्चा, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, ठीक है, ये दस बच्चे हैं टोटल, ये सब बच्चे हैं, ठीक है, स्टूडेंट्स हैं। समझिएगा बच्चों, देखिए हर एक बच्चे ने उतना ही रुपए दिया जितना कि क्लास का स्ट्रेंथ है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन। मतलब समझो, देखो कह रहा है कि each student donated as many as rupees as the number of students, ठीक है। तो मैं क्या कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं टोटल टेन स्टूडेंट्स हैं क्लास में। अरे भाई मान लो, है ना, मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूं कि टोटल टेन स्टूडेंट्स अगर होते तो हर एक बच्चा कितना कितना रुपए देता, दस दस रुपए। ये क्वेश्चन है, टेन टेन रुपीज, जितने बच्चे हैं टोटल क्लास में हर एक बच्चा उतना ही रुपए देता है। अभी और दिखाऊँगा, परेशान ना हो, रुक जाओ। देखो तो बच्चों इसने दस रुपए दिए होंगे, ठीक, इसने भी दस रुपए दिए होंगे, ठीक, इसने भी दस रुपए दिए होंगे, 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 ध्यान से सुनिएगा, और इसने भी दस रुपए दिए होंगे। जितने क्लास में बच्चे हैं उतना ही हर एक बच्चा देता है, ठीक है, डोनेट करता है, ठीक। तो टेन स्टूडेंट्स तो हर एक बच्चा दस दस रुपए डोनेट कर रहा होगा। अब सुनो, अगर यहां पर मैं आपसे पूछूं कि भाई ये बताओ कि टोटल अमाउंट कितना हो गया, ध्यान से सुन लीजिएगा बच्चों, मैंने आपसे पूछा कि भाई ये बताओ, अ, टोटल अमाउंट कितना हो जाएगा, यहां पर टोटल डोनेशन कितना हो जाएगा, तो आप बोलोगे सर एक काम करो सर, इन सबको ऐड कर दो, है ना, यही तो बोलोगे आप, ten plus ten plus ten plus ten, यानी कि टेन को टेन टाइम्स ऐड करोगे, यस सर, टेन को टेन टाइम्स ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा, हंड्रेड आ जाएगा। अब मेरी बात ध्यान सुनो बच्चों, इनको ऐड करके आप देख लेना, ठीक, सुनो ध्यान से, पता है टेन को टेन टाइम्स ऐड करो या टेन को टेन से मल्टीप्लाई करो, बात तो सेम है, यस सर। कहने का ये मतलब है कि टोटल अमाउंट को निकालने का एक तो ये तरीका कि सबको ऐड कर लो, ठीक, और दूसरा तरीका ये है, ध्यान दीजिएगा जरा स्टूडेंट्स, ठीक, सो टोटल अमाउंट को निकालने का दूसरा तरीका ये है, आप बोलोगे सर एक काम करो सर, सर एक बच्चे ने जितना दिया और जितने बच्चे हैं, ऑब्वियसली एक बच्चे ने कितना दिया है? टेन रुपीज, और जितने बच्चे हैं उनसे इसको मल्टीप्लाई कर दो, ठीक, यानी कि, अ, rupees donated by one student into total number of students आप कर दो, टेन इंटू टेन कर दो, तो आपको पता चल जाएगा कि कितना टोटल अमाउंट है। भाई सीधी सी बात है, एक बच्चे ने दस रुपए दिया, टोटल दस बच्चे हैं, जितना रुपीस दिया है उतने ही अगर बच्चे हैं तो टेन को टेन से मल्टीप्लाई करोगे तभी तो टोटल अमाउंट आएगा, ठीक। तो टोटल अमाउंट निकालने का दूसरा तरीका ये कि टेन इंटू टेन कर दिया, अब बताओ टेन इंटू टेन क्या होता है, टेन का स्क्वायर, यस और नो। यानी कि बच्चों अगर एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस आते हैं कि जितने बच्चे हैं, ठीक है, हर बच्चे ने उतना ही डोनेशन दिया है, तो हम क्या करते हैं, जितने बच्चों का मतलब जितने बच्चे होते हैं उस क्लास में उसका स्क्वायर कर दो। कितने बच्चे थे? टेन, ओके, कितने बच्चे थे? टेन स्टूडेंट्स, ओके। तो कुछ मत करो, टेन का स्क्वायर कर दो, आपको टोटल अमाउंट पता चल जाएगा। और सुन लो, और सुनो बच्चों, यहाँ पे देखो एक और सिचुएशन मैं आपको दिखाता हूँ, ऐसी बात नहीं है। मान लीजिए बच्चों, मान लीजिए कि इसकी क्लास में टोटल, ये सेकंड सिचुएशन है, जस्ट मैं आपको बता रहा हूँ, इसकी क्लास में बच्चों मान लो ट्वेल्व स्टूडेंट्स होते हैं, कितने? अब देखिए मान लो इसकी क्लास में ट्वेल्व स्टूडेंट्स होते हैं एट्थ क्लास में, मान लो, मान लो, तो हर एक बच्चा ट्वेल्व रुपीज देता, सही है ना, हर एक बच्चा ट्वेल्व रुपीज देता, यानी कि फर्स्ट बच्चा भी ट्वेल्व रुपीज देता, सेकंड बच्चा भी ट्वेल्व रुपीज देता, नेक्स्ट बच्चा भी ट्वेल्व रुपीज देता, नेक्स्ट बच्चा भी ट्वेल्व, ऐसे करते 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 टोटल कितने स्टूडेंट्स हैं? ट्वेल्व स्टूडेंट्स। तो ट्वेल्व लोग ट्वेल्व रुपीज देते, ये भी ट्वेल्व देता, ये भी ट्वेल्व, ये भी ट्वेल्व, तो सबको ऐड करोगे वन फोर्टी फोर आएगा। ये निकालने का पहला तरीका। दूसरा तरीका ये है कि टोटल अमाउंट सीधे निकाल दो ना, कुछ मत करो, जितने स्टूडेंट्स हैं, सुन लो ध्यान से बच्चों, जितने स्टूडेंट्स हैं उसका स्क्वायर कर दो, खत्म, ठीक। तो आप बच्चों ट्वेल्व को ट्वेल्व टाइम्स ऐड करो या ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व यानी कि ट्वेल्व का स्क्वायर करो, सीधे शब्दों में बोले जितने बच्चे हैं अगर हर बच्चा उतना ही अमाउंट देता है तो टोटल अमाउंट कैसे निकलता है? जवाब है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का स्क्वायर कर दो, बस खत्म, ठीक। तो आप क्या करोगे, यहां पर एक फॉर्मूला बनाएंगे कि टोटल अमाउंट कैसे निकाला जाता है ऐसी सिचुएशन में। तो जवाब है टोटल अमाउंट निकाला जाता है क्या, यहां पर देखो ये वाली सिचुएशन में ट्वेल्व का स्क्वायर करोगे, ये ट्वेल्व क्या था, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, यानी कि आज के बाद याद रखिएगा number of, number of student का हम क्या कर दिया करेंगे, स्क्वायर। जैसे ही नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का आप स्क्वायर करोगे, देखो यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने थे, टेन, टेन का स्क्वायर कर दिया, टोटल अमाउंट आ गया, ठीक। सो टोटल अमाउंट निकालने का तरीका क्या होता है ऐसे क्वेश्चंस में, नंबर ऑफ स्टूडेंट का क्या करोगे, स्क्वायर करोगे, ठीक। समझ गए बात? कहने का मतलब है अगर मैं आपको क्वेश्चन में बोलूं कि भैया थर्टीन स्टूडेंट है क्लास में, मान लो, मान लो, पहले कॉन्सेप्ट क्लियर करो, रटो मत इस क्वेश्चन को, ठीक है। अगर थर्टीन का थर्टीन स्टूडेंट्स होते हैं, मान लो अगर थर्टीन स्टूडेंट्स होते हैं बच्चों क्लास में, ठीक, तो ये बताओ तब टोटल अमाउंट कितना आता, तब टोटल अमाउंट कितना आता? तो जवाब है आप क्या करते, आप क्या करते, थर्टीन का स्क्वायर करते, यस और no, thirteen into thirteen one sixty nine हो जाता। अब मेरी बात ध्यान सुनो, अब क्लास में कितने बच्चे हैं तो हमें नहीं पता, और यही क्वेश्चन में पूछा है find the number of students, तो आप कह दो, आप कह दो कि let us assume कि इस क्लास में total the number of students हम ऐसे लिखेंगे, let the, let the total number of students in the class be, मान लो, मान लो इस क्लास में एन स्टूडेंट्स हैं, कितने हैं, एन, एन क्या नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, अरे भाई मान लो, मानने में क्या जा रहा है, एन मान लो, एक्स मान लो, जो मानना है मान लो, ठीक। तो इस क्लास में अगर एन स्टूडेंट्स हैं बच्चों तो टोटल अमाउंट कितना होगा, एन का स्क्वायर कर दो, खत्म, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, तो I think आपको मेरी बात समझ में आई होगी, ठीक है। तो ध्यान से बच्चों चेक करो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि मैं इसको रब कर दूंगा।
इसका स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों, ले लिया है तो ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो बच्चों, यहाँ पे देखो, अब हम अपनी कॉपी में इसका सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं इस कॉन्सेप्ट को समझने के बाद। हमने बोला कि भाई let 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 the the number, let the number of, let the number of students, let the number of students in the class, in the class, in the class be, be n। Okay बच्चों, मान लो इस क्लास में कितने बच्चे हैं, n बच्चे हैं, तो total amount is given by total amount donated, total amount donated, donated is equals to कितना हो जाएगा बताओ, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का स्क्वायर कर दो। जैसे यहाँ 12 स्टूडेंट्स थे, 12 का स्क्वायर किया, यहाँ पे हम क्या करेंगे एन स्टूडेंट्स है तो हम क्या करेंगे एन का स्क्वायर कर देंगे। ये लीजिए, यस सर, ये total amount donated rupees N square, ठीक, ओके, क्या है रुपीज एन स्क्वायर, ठीक है। अगर आपको यूनिट लिखनी हो लिख दो, आप समझ जाना ये रुपीज में आ रहा है, ठीक है ना, ये किसमें आ रहा है, मैं यहाँ लिख देता हूँ आपके समझने के लिए, यहाँ नहीं लिख रहा हूँ नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे, है ना। रुपीज एन स्क्वायर, भाई एन स्क्वायर कुछ ना कुछ होगा ना, रुपीज होगा, ठीक है। अब सुनो, अब बच्चों यहाँ पे देखो जरा इक्वेशन क्या बनेगी आपके पास, टोटल अमाउंट डोनेटेड है कितना, देखिए ध्यान, ध्यान से आके रुपीज 2401, तो हम इसकी जगह, किसकी जगह, टोटल अमाउंट डोनेटेड की जगह हम क्या लिखेंगे यहाँ पर रुपीज, मैं रुपीज नहीं लिख रहा हूं, बस 2000 कितना है 401 है, ये लीजिए। अब बताओ ये टोटल रुपीज है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, और हमारे अकॉर्डिंग टोटल रुपीज कितना है एन स्क्वायर, तो दोनों को इक्वेट कर दोगे ना, कुछ नहीं किया भाई, इसकी जगह क्या रखा total amount is equals to के नीचे इज इक्वल्स टू लगाया और एन स्क्वायर को एज इट इज यहाँ पे हमने कॉपी कर लिया, ठीक है स्टूडेंट्स, ये हो गया, ठीक, ओके। नाउ <clears throat> ये हो गया। अब यहाँ से आप एन की वैल्यू निकाल लोगे, ठीक है सर, कैसे निकालेंगे सर, आराम से यहाँ से एन की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ कैसे निकालेंगे। देखिए अगर 2401 का 1 is equal to N square है, कहने का मतलब है कि एन स्क्वायर किसके इक्वल हो जाएगा भाई, एन स्क्वायर इसके इक्वल हो जाएगा, यानी कि 2401 के इक्वल हो जाएगा। यस सर, अब सुनो ध्यान से बच्चों, एक बात बताओ कि अगर एन का स्क्वायर कितना है, अगर एन का स्क्वायर कितना है 2401, ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस डायरेक्शन में आप चल रहे हो तो आप क्या कर रहे हो, स्क्वायरिंग, ठीक है। तो अगर आप रिवर्स डायरेक्शन में आओगे, अगर हम आपसे ये पूछें कि कौन से नंबर का स्क्वायर 2401 होता है, तो आप बोलोगे सर इसका स्क्वायर रूट ले लो, यानी कि रिवर्स डायरेक्शन में आप चलोगे, ऑपोजिट डायरेक्शन में चलोगे, तो हमें क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो एन की वैल्यू कैसे आएगी, तो जवाब है, अब कुछ लोग ये कॉन्सेप्ट नहीं समझ रहे होंगे भाई, एक बात बताओ, याद करो, जैसे हमने कुछ आपको एग्जांपल पढ़ाए थे एनसीईआरटी में, हमने क्या बताया था बताओ, हमने आपको बताया था कि भाई मान लो थर्टी, थर्टीन का स्क्वायर लिया तो ये 169 होता है, तो हमने इसका रिवर्स प्रोसेस किया था, तो इसका हमने स्क्वायर रूट किया था, याद है, तो क्या आ गया था, 13 आ गया था, याद है। तो वही तो यहाँ पे करने जा रहा हूं कि अगर मैं इसका स्क्वायर रूट लूंगा, यानी कि स्क्वायर रूट ऑफ तो क्या आ जाएगा, जैसे यहाँ थर्टीन का स्क्वायर था तो इज इक्वल्स टू थर्टीन लिख दिया, तो यहाँ एन का स्क्वायर इज इक्वल्स टू क्या लिख दोगे, एन लिख दोगे, सही है। अब इसका स्क्वायर रूट निकाल लो, जो इसका स्क्वायर रूट होगा वही एन की वैल्यू होगी, ठीक। तो चलो अब इसका हम स्क्वायर रूट यहाँ से निकाल लेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए टू फोर जीरो वन का मैं आपको स्क्वायर रूट निकाल के दिखाता हूँ, ठीक है। आपकी एन की वैल्यू आ जाएगी। इससे पहले जो टीचर्स वीडियो देख रहे हैं उनके लिए मैं बताना चाहूँगा, ध्यान से चेक करिए। देखिए स्कूल में मतलब इस तरीके से आप स्टूडेंट को बता सकते हो क्या, यहाँ पे जो बात मैंने नहीं बताई, यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज ना हो जाएं। देखो ये जो एन स्क्वायर है ये क्या है, रुपीज़ में आ रहा है भाई, टोटल अमाउंट तो रुपीज़ में आता है ना, तो यहाँ रुपीज़ लगाओगे आप, और टू थाउजेंड फोर हंड्रेड ये भी क्या है रुपीज़ में, ये लो, ठीक। तो रुपीज़ से रुपीज़ क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो एन की जो वैल्यू आएगी उसकी कोई यूनिट नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि एन तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है ना, और नंबर का कोई यूनिट थोड़ी ना होता है भाई, कितने स्टूडेंट्स तो इतने स्टूडेंट्स, फोर फाइव सिक्स सेवन, है ना। रुपीस का यूनिट रुपीस होता है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का यूनिट नहीं होता है, इसलिए यहाँ से यूनिट से यूनिट कट जाएगा और N square equals to two four zero one आएगा, जो कि मैंने यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं सवाल पे। अब तो हम लोग क्या करेंगे, क्या आ गया, n is equal to square root of two four zero one आ गया। अब टू फोर जीरो वन का स्क्वायर रूट चलिए निकाल लेते हैं। तो बस प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड का यूज करेंगे, ठीक। So two four zero one, okay, अब इसके प्राइम फैक्टर्स करेंगे। चलिए सो यहां से आइए, नाउ टू फोर जीरो वन के प्राइम फैक्टर हम लोग कर सकते हैं, four plus two six plus one seven, okay. Now अब देखिए ये फाइव, ये आपका थ्री से तो जा नहीं रहा है, ठीक है ना। तो let us try for the seven, two four zero one seven से चेक कर लेंगे हम लोग। देखिए सेवन थ्री ज़ा होता है कितना आपका ट्वेंटी वन, ठीक है, फोर माइनस वन इज थ्री, ये वाला जीरो यहाँ पर आ जाएगा। सेवन फोर ज़ा होता है कितना twenty eight, thirty minus twenty eight two, और यहाँ से वन आ जाएगा। सो सेवन, सेवन थ्री ज़ा कितना होता है हम लोग का ट्वेंटी वन, ठीक है, वन से वन गया, टू से टू गया, ठीक। तो इस तरीके से आपने इसको सेवन से जब डिवाइड किया तो सेवन और यहाँ कितना आ गया three hundred forty three, correct. Now अब फिर से सेवन से आप ट्राई कर सकते हो, ऑब्वियसली जो आपका थ्री फोर्टी थ्री है वो सेवन से डिविजिबल हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए चेक करते हैं यहाँ पे, देखिए सेवन, अब देखिए सेवन फाइव थर्टी फाइव, तो सेवन फोर का कितना होता है आपका twenty eight, fourteen minus eight is six और टू माइनस टू यहाँ कुछ नहीं बचेगा, यहाँ से हम थ्री कॉपी करेंगे। सेवन नाइन का कितना होता है आपका सिक्सटी थ्री, रिमाइंडर आ गया जीरो, कितना आ जाएगा फोर्टी नाइन आ जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। नाउ अब देखिए सेवन और यहाँ पे आ गया फोर्टी नाइन। नाउ अब ध्यान दो सेवन सेवन सा कितना होता है फोर्टी नाइन और सेवन वन सा ये लीजिए। तो बच्चों टू फोर जीरो वन के जो प्राइम फैक्टर है वो सेवन इंटू सेवन और सेवन इंटू सेवन, ओके, यानी कि seven into seven into seven into seven, correct. अब देखिए यहां से सेवन और सेवन का पेयर, सेवन और सेवन का पेयर, कहने का मतलब ये है, अब तो आप लोग कर लोगे, बहुत आसान है, कुछ नहीं करना है, ठीक। सो यहाँ पे देखिए, जैसे ही हम इसका स्क्वायर रूट लेंगे 2401 का, तुरंत क्या हो जाएगा, सेवन इंटू सेवन लिखा है पेयर में तो हम एक ही बार लिखेंगे, फिर into seven into seven pair में लिखा है हम एक ही बार लिखेंगे, ठीक। अब आप चेक कर सकते हो square root of two four zero one कितना आ रहा है, सेवन सेवन होता है आपका कितना, 49। ओके स्टूडेंट्स, तो एन की वैल्यू कितनी हो गई 49, क्योंकि इसका स्क्वायर रूट कितना हो गया 49, ठीक है ना। तो यही क्या आपकी एन की वैल्यू है। सो एन इज इक्वल्स टू कितना हो गया 49। तो अब हम अपनी कॉपी में आंसर लिखेंगे, there are total 49 students in the class 8। Okay, लिख लीजिए, मैं लिख नहीं रहा हूं। There are total 49 students in the class, in class 8। Okay, note कर लीजिए, वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिए स्टूडेंट्स। <clears throat> ये देखिए, ये आपका फर्स्ट पेज, ओके, और स्टूडेंट्स <clears throat> ये है आपका सेकंड पेज, नोट कर लीजिए।